People and history के लेटेस्ट biography अलर्ट के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
कोई बताए कि स्वर्ग कैसा होगा, कोई बताए कि स्वर्ग कैसा होगा, अपने छोटे से घर के जैसा होगा।
यह दास्तां है एक बड़े ही अनोखे हुनरमंद अभिनेता की, जिन्हें हम Parikshit Sahni के नाम से जानते हैं।
मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि लोगों के दिलों पर कैसे राज करते हैं। ये मत भूलो बेटा, तुम्हारा नाम कामयाबी है, सक्सेस है।
कुछ वक्त के लिए फिल्मों में बतौर अजय साहनी भी नजर आए थे। इनके वालिद बलराज साहनी खुद एक लेजेंडरी एक्टर रहे।
गीतों की दुनिया में रहते रहते मेरा दिमाग भी एक साज बन गया, जिसकी झनकार से तुम्हारी छवि बन जाती और फिर मिट जाती।
Parikshit Sahni साहब का जन्म हुआ एक जनवरी सन उन्नीस सौ चवालीस में। ये वो वक्त था जब इनके वालिद विश्व भारती यूनिवर्सिटी शांति निकेतन में बतौर अंग्रेजी टीचर काम किया करते थे। इनकी पढ़ाई लिखाई हुई लॉरेंस स्कूल सानावार में। उसके बाद इन्हें दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज भी भेजा गया। बचपन से ही इन्होंने घर में थिएटर का माहौल देखा था। एक वक्त ऐसा भी आया जब इनके पिता को जेल जाना पड़ा। जब जेल से छूटकर आए तो पता चला कि परिवार मुफलिसी की हालत से गुजर रहा है और तब कुछ फिल्मों में बलराज साहनी ने काम किया और साथ में Parikshit Sahni भी बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट फिल्मों में नजर आए, जैसे कि फिल्म दीदार और हलचल। इन फिल्मों में नरगिस जी, दिलीप कुमार साहब और अशोक कुमार साहब से इनका अलग अनोखा राब्ता बना। इनके चाचा जो जाने माने नॉवलिस्ट रहे, फिल्म्स और टेलीविजन में अभिनय भी करते रहे, जिनका नाम है भीषम साहनी, उनके कहने पर Parikshit Sahni को भेजा गया मॉस्को। यह साठ की दहाई का वक्त था। सोचा तो यह था कि वहां जाकर ये आर्किटेक्चर पढ़ेंगे, पर चूंकि ये मैथमेटिक्स में बहुत अच्छे नहीं थे, इनका एक एप्टीट्यूड टेस्ट हुआ और मालूम पड़ा कि भाई इनका झुकाव तो सिनेमा की तरफ है, तो बस इन्होंने राइटर और फिल्म मेकिंग का कोर्स कर लिया।
पहले माँ जी के लिए साड़ी ले आए।
और ये मेरे लिए।
क्यों?
सिनेमा देखूंगा।
हम्म, किसकी जरूरत ज्यादा है तुम ही बताओ, सिनेमा की या साड़ी की?
सिनेमा की।
जब ये लौट कर आए तो सोचा तो ये था कि ये फिल्में डायरेक्ट करेंगे, पर अभिनय ने इन्हें पकड़ लिया। हालांकि बचपन में अपने वालिद के साथ ये थिएटर में काम कर चुके थे, इसलिए एक्टिंग ज़्यादा तकलीफ दे मालूम नहीं हुई। वो और बात है, जब ये बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम करते थे तब इनके पिता को बहुत तकलीफ होती थी कि उनके नन्हे से बेटे को फिल्मों में काम करना पड़ रहा है कुछ पैसों के लिए।
इन्हें क्या तनख्वाह मिलती है?
अजी तनख्वाह कहाँ मिलती है, ये बेचारे तो रोजाना मजदूरी पर काम करते हैं।
इन्हें दो फिल्में मिली थीं, परिणीता और आदर्श। दोनों में ही नंदा इनकी हीरोइन थीं, पर ये फिल्में डब्बे में बंद हो गईं।
प्रोड्यूसर राजेंद्र भाटिया सन उन्नीस सौ छियासठ में एक फिल्म बनाने वाले थे, इसका नाम रखा था पवित्र पापी। एक नए डायरेक्टर की तलाश थी और सोचा था कि Parikshit Sahni ही इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे, पर उसके बाद राजेंद्र भाटिया ने खुद इस फिल्म को डायरेक्ट किया और Parikshit Sahni बतौर हीरो नजर आए।
और हम सच्चाई और ईमानदारी के आदमी हैं, समझे?
सेठ दौलत राम की रोटी खाते हो और उनके आदमी को आंखें दिखाते हो।
सेठ दौलत राम रोटी देता है काम के लिए, चुपचाप उसका अत्याचार सहने के लिए नहीं।
इससे पहले भी इन्होंने एक फिल्म में काम किया था, वो फिल्म रही अनोखी रात। इस फिल्म में इनकी दोस्ती हुई संजीव कुमार साहब से और संजीव कुमार ने ही इनका नाम परीक्षित से अजय रख दिया था। फिल्में चलीं, इनकी लुक्स चलीं और सभी ने कहा कि बलराज साहनी का बेटा अब स्टारडम की तरफ बढ़ रहा है।
बेटे, निकलता हुआ सूरज अपने साथ कुछ उम्मीदें लेकर आता है और डूबता हुआ सूरज अपने साथ कुछ आशाएं लेकर चला जाता है।
पवित्र पापी के बाद फिल्म आई समाज को बदल डालो। इसमें भी इनके अभिनय की खूब तारीफ हुई।
जब वो लोग जो जुल्म के शिकार हैं और वो लोग जो अपने हक के लिए मरने को तैयार हैं, कंधे से कंधा मिलाकर लड़ते हैं, तो बिजली कड़कती है, तूफान आता है। उस वक्त बर्बादी हम मजदूरों की नहीं होगी, बल्कि चालाक खुदगर्ज मुनाफाखोरों की होगी।
इनका गोरा चिट्टा चेहरा, बड़ा ही कसा हुआ बदन सभी को आकर्षित करता था। ये दरअसल रावलपिंडी के नजदीक मुरी इलाके से आते हैं और वहीं का डील डॉल इनकी शख्सियत में नजर आता है।
शरीफ लोगों के लिए बात का एक बार हो जाना पत्थर पे लकीर की तरह होता है।
तनुजा जी के साथ भी ये नजर आए थे फिल्म प्रीत की डोरी में। फिल्मों में इनके ऊपर गाने भी पिक्चराइज हुए, पर धीरे धीरे बॉक्स ऑफिस वो कमाल नहीं दिखा पा रहा था इनके लिए जिसकी उम्मीद की जा रही थी।
इशरत, मैं क्या करूं यार, कैसे करूं, मेरे पास तो वो चीजें भी नहीं है।
ये बहुत छोटे ही थे जब इनकी मां का इंतकाल हो गया था और उसके बाद इनके वालिद ने संतोष चंदोक नाम की महिला से विवाह कर लिया। वक्त आगे बढ़ता रहा और इनकी शादी हुई अरुणा जी से, जो कि चेतन आनंद, देव आनंद और विजय आनंद की भतीजी हैं। Parikshit Sahni के तीन बच्चे हुए, तानिया साहनी, बेटा वर्ण साहनी और बिटिया अदिति साहनी।
सो जाओ चैन से इस काली रैन से, आगे जो देश है सुहाना है।
तारों की छाँव में, सपनों के गांव में, परियों के संग तुम्हें जाना है।
खरामा खरामा अजय साहनी से ये Parikshit Sahni पर ही लौट कर आए और फिर कुछ फिल्मों में ये बतौर कैरेक्टर आर्टिस्ट नजर आने लगे। टेलीविजन सीरियल गुल गुलशन गुलफाम को कौन भूल सकता है, और नए दौर की फिल्में लगे रहो मुन्ना भाई, थ्री इडियट्स और पीके में भी इनका किरदार सभी को पसंद आए।
Music is a gift from God, ये भगवान की देन है।
बेटी, ये पूजा है, इबादत है, ये प्रार्थना है और ये तुम्हारा भविष्य है।
यकीनन Parikshit Sahni उन गिने चुने कलाकारों में से हैं जिन्होंने बचपन में दिलीप कुमार, नरगिस, अशोक कुमार जैसे अभिनेताओं के साथ काम किया।
अब तुम दोनों बुराई के भागीदार नहीं, भलाई के भागीदार बनो। जुए के पार्टनर नहीं, जिंदगी के पार्टनर बनो, समझा?
जो आपकी आज्ञा।
हाँ।
साठ के दशक में बतौर नौजवान हीरो बने नजर आए ये और धीरे धीरे नए उभरते सितारों के साथ कैरेक्टर आर्टिस्ट बने।
कामयाबी उसी को हमसफर बनाती है जो समय के साथ साथ उसके कंधे से कंधा मिलाकर चले।
टेलीविजन रहा कि थिएटर या फिर रही फिल्म्स, हर जगह Parikshit Sahni ने अपना सिक्का जमाया। भारतीय सिनेमा के इतिहास की ये एक बेजोड़ कड़ी है।
माँ जी, ऐसी कोई बात नहीं, ये तो यश की मोहब्बत है जो मुझे इतनी रिस्पेक्ट दे रहा है।
महान प्रतिभाओं के जीवन के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History.